प्रसक्टेली6 है शोरे जल्दी भी अब ऐफ एर हो जाएगा कहानी बहतीं ज्यादा यहां पर complicated हो चुकी है और यहां तक के star plus के दो ओचो हैं जो कि अफेर हो जाएंगे तो चली बताते हैं कि आखिर ये कहानी कहां पर end होगी तो दोस्तों यहाँ पर शोरे और अनुकी की कहानी का end शोरे की मोत के साथ हो जाएगा अब यहाँ पर शोरे को पटियाला में दिखाया जाएगा जाते हुए और दूसरे तरफ अनुकी को बुरी तरह से घर कॉलेश वाले परिशान करते नज़राएंगे कि इसका टीचर के साथ में अफेर चल रहा है तो यह दो हो गई इसकी बात की शोरे और अनुकी की कहान एक दो मोड पर जाकर खड़ी हो चुकी है और दूसरी तरफ अहीर जो की अनुकी से काफी प्यार करता है और यही सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट आने वाला है शो में तो शो मेकर्स ने ये लोकडाउन और इन सब के चलते हुए और इसलिए ये बहुत बड़ा फैसला ले लिया है और एक अन्फर्म दिन यूज है कि ये शो ओफैर हो जाएगा यहां दोस्तों तो यहां पर शोरे का एक्सिडेंट होने वाला है बहुती बुरी तरीके से इसलिए इनकी शादी भी इस तरीके से दिखाए गई थी कि इनकी शादी की गुप चुप तरीके से हो गई थी और अब इसको कोई नहीं अपनाने वाला तो दूसरी तरफ शगुन और देवी ने मिलकर अब अनोकी को बुरी तरह से यहां पर बदनाम कर दिया है जिसकी वज़े से अनोकी बेचारी यहां पर एकेले पड़ जाएगी और शोरी से कॉंटेक्ट करने के कोशिश करेगी लेकिन फिर भी उसका कॉई कॉंटेक्ट नहीं हो पाएगा तो फिर खबर मिलेगी कि शोरी की जो है मोत हो चुकिया यानि उसका एक्सिडेंट हो चका उसके बाद बहुत बड़ा हास्सा हो चुका है और यह अनोकी को बुरी तरह से तोड़ के रख देगा और यहां पर सबसे बड़ा सपोर्ट बनेगा फिर अहीर जिसको पता है कि अनोकी की शादी शोरी से जरूर हुई थे उसने मांग में सिंदू जरूर भराता लेकिन उनकी शादी प्रॉपरली नहीं हुई है और किसी के सामने नहीं है तो उसके पास कोई प्रॉवनी होगा तो यहां पर अहीर ही अब अनोकी का सबसे बड़ा सपोर्ट बनेगा यहां दोस्तों तो यहां पर शोरी की मोद को दिखाया जाएगा और अनोकी की शादी अहीर से हो जाएगी यानि अहीर अब उसे अपनाएगा और उसका बड़ा सपोर्ट बनेगा और उसके आगे उसके सपनों को पुरा करने की कोशिश करेगा तो अहिर का ये रोल जो है हमेशा से दिखाया जा रहा था अनोकी के आयर्द गिर्द वो इसी लिए दिखाया जा रहा था कि अनोकी का ये सपोर्ट बनेगा आप देखना है कि इसका सीजन टू कब लेकर आते हैं और ये क्या सिजनल शो होगा जी हाँ दोस्तों जैसे काफी श चुरू होगा तो आगी के अपड़िट के लिए बने रहे हमारे साथ और कालीज शांग को सब्सक्राइब